है दोस्तों आपके अपने YouTube channel defence study 3.0 पे। दोस्तों यदि आप लोग चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा दीजिए। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए टेस्ट एपिसोड नंबर 28 लाए हैं। अभी तक आप लोगों का 28 नंबर आज का ये कंप्लीट हो जाएगा। हम आप लोगों को 100 टेस्ट प्रोवाइड कराएंगे एक सीजन का, फिर दूसरे सीजन में हम आप लोगों को 100 टेस्ट प्रोवाइड कराएंगे। इससे आप लोगों को SSC GD और CAPF के जितने भी एग्जाम होते हैं या कोई भी गवर्नमेंट के एग्जाम होते हैं, अच्छी तैयारी आप लोगों को हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, आप लोगों का टाइमिंग रहने वाला है 25 मिनट और ये मार्क रहने वाला है 25। तो आप लोग देख लीजिए कि आपका कितना तैयारी है और कितना नंबर है और निगेटिव मार्किंग भी अप्लाई है। तो आप लोग टेस्ट दीजिए। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसका मात्रक होता है? प्रकाश वर्ष निम्नलिखित में से किसका मात्रक होता है? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, खगोलीय दूरी। किसका हो जाएगा? खगोलीय दूरी। प्रकाश वर्ष खगोलीय दूरी का मापक है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ट्राइनाइट्रोलिन का विस्फोटक निम्नलिखित में से किसके मिश्रण द्वारा किया जाता है? ट्राइनाइट्रोलिन का विस्फोट निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, अमोनिया नाइट्रेट। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, अमोनिया नाइट्रेट। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो देखिए दोस्तों, ट्राइनाइट्रोलिन TNT का विस्फोट अमोनिया नाइट्रेट मिश्रण में किया जाता है और TNAG को नोबल का तेल भी कहा जाता है और TNG का प्रयोग डायनामाइट बनाने में होता है और RDS महत्वपूर्ण विस्फोटक है जो ट्राइनाइट्रोलिन में मिलाकर विस्फोट निम्नलिखित में से मिश्रण द्वारा किया जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। लोसांग एक उत्सव है जो मनाया जाता है। लोसांग एक उत्सव है जो मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, ताइवान में। कहाँ मनाया जाता है लोसांग? तो ये मनाया जाता है ताइवान में। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो बताइए फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पुलित्जर पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, पत्रकारिता में। पुलित्जर पुरस्कार दिया जाता है पत्रकारिता में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पानी से लोहे तथा मैग्नीज किस प्रक्रिया से हटाए जाते हैं? पानी से लोहे तथा मैग्नीज किस प्रक्रिया से हटाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा?
तो देखिए फ्रेंड्स, पानी से लोहे तथा मैग्नीज वायु मिश्रण प्रक्रिया से हटाया जा सकते हैं। देखिए सामान्यतः ठोस पदार्थ की विलेयता ताप बढ़ने से बढ़ती है, लेकिन कुछ ठोस पदार्थ की विलय ताप बढ़ने से घटती है, जैसे sodium sulphate, calcium hydroxide, calcium citrate आदि। फिर देखिए किसी द्रव में गैस की विलेयता बढ़ने से क्या होती है? तो ताप बढ़ने से घटती है। किसी द्रव में गैस की यदि विलेयता की ताप बढ़े तो घटती है, दाब बढ़ने पर द्रव में गैस की विलेयता बढ़ती है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर बताइए क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, वायु मिश्रण से। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किसमें किया जाता है? गैल्वेनोमीटर का प्रयोग किसमें किया जाता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, विद्युत धारा ज्ञात करने में। क्या हो जाएगा? विद्युत धारा ज्ञात करने में। दोस्तों आप लोग इस क्वेश्चन को स्किप मत कीजिए, इस वीडियो को पूरा देखिए और टेस्ट दीजिए। दोस्तों मैं आप लोगों को रियलिटी के साथ बोल रहा हूँ, आप लोगों का अच्छा नंबर इंप्रूव हो जाएगा SSC GD में और SSB head constable के आने वाले एग्जाम में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक तत्व है? निम्नलिखित में से कौन एक तत्व है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पारा। निम्नलिखित में से कौन एक तत्व है? तो पारा एक तत्व है। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, उत्प्रेरक एक पदार्थ है, उत्प्रेरक एक पदार्थ है जो, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उत्प्रेरक जो एक पदार्थ है तो जो, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, अभिक्रिया की दर बदल देता है। क्या होता है? अभिक्रिया की दर बदल देता है। दोस्तों यदि आप लोगों का सभी टेस्ट का PDF चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट कीजिए, तो हम आप लोगों को एक ही साथ सारा PDF provide करा देंगे। बस आप लोगों का कमेंट चाहिए, मुझे कमेंट कर दीजिए PDF चाहिए तो मैं एक ही साथ आप लोगों का PDF provide करा दूंगा सभी टेस्ट का। फिर देखिए जल का हिमांक है, जल का हिमांक है, तो बताइए फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? जल का हिमांक है, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, 0 डिग्री सेल्सियस। देखिए फ्रेंड्स जल 0 डिग्री सेल्सियस पर जमना शुरू हो जाता है, जिसे जल का हिमांक बिंदु कहते हैं। तो सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, 0 डिग्री सेल्सियस। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी सिस्मोग्राफी का उपयोग क्या मापने के लिए होता है? किसी सिस्मोग्राफी का उपयोग क्या मापने के लिए होता है? तो बताइए फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? किसी सिस्मोग्राफी का उपयोग क्या मापने के लिए होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भूकंप का झटका। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, भूकंप का झटका। तो देखिए फ्रेंड्स, हमें आपको भूकंप की तीव्रता मापने के लिए रिएक्टर स्केल तथा सिस्मोग्राफी का प्रयोग किया जाता है। रिएक्टर स्केल पर 1 से 9 अंक तक निर्धारित होते हैं, जबकि सिस्मोग्राफी पर 1 से 12 तक। रिएक्टर स्केल पर अंक कितने तक निर्धारित होते हैं? 1 से 9 तक, और सिस्मोग्राफी पर 112 तक। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन आप लोगों को पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को स्किप मत कीजिए। यदि चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल लाइक जो बटन है उसको आप ऑल पे कर लीजिए, ताकि जो भी हम नोटिफिकेशन अपलोड करें, कोई भी सूचना, कोई भी CAPF force से संबंधित आप लोग तक तुरंत पहुंच जाए। दोस्तों यदि वीडियो में कोई गलती हो तो आप लोग थोड़ा मैनेज कर लीजिएगा, क्योंकि गलती सबसे होती है, लेकिन जहां तक मेरा संभव है तो हम गलती करने की कोई गुंजाइश नहीं करते हैं, ताकि आप लोग तक सही जानकारी पहुंच सके। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप लोगों को देखते हैं, उबलते पानी की अपेक्षा भाप से अधिक जलन होने के कारण, उबलते पानी की अपेक्षा भाप से अधिक जलन होने के कारण, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, भाप की गुप्त ऊष्मा के कारण। उबलते पानी यदि आपके शरीर पे गिर जाए तो कम जलन होगा, लेकिन भाप से यदि आप जल जाएं तो अधिक जलन होता है। तो इसका कारण क्या है? भाप की गुप्त ऊष्मा के कारण। तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत का अर्थ है। देखिए दोस्तों, यदि आप लोग मनुष्य को मैं बात नहीं लेगा, किसी जैसे जानवर का मछली हो गया या बकरी हो गया या बकरे हो गया, इस सब के लिए आप लोग यकृत खाइएगा तो इस सब में भरपूर विटामिन की मात्रा रहता है, खास करके मछली में। तो फिर देखिए यकृत का अर्थ क्या है, तो यकृत का अर्थ क्या है तो बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ग्लूकोज को ग्लूकोजन के रूप में संचित करना। क्या हो जाएगा? ग्लूकोज को ग्लूकोजन के रूप में संचित करना। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किसी व्यक्ति के हृदय की धड़कन लगभग होती है तो कितनी बार धड़कती है? देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन SSC GD में पूछा गया था, तो आप लोग देख सकते हैं। और इस बार जितने भी SSC GD student हैं, जो भी फ्रेंड्स तैयारी अच्छा से कीजिए और हम आप लोगों के साथ है। कोई भी दिक्कत है तो आप लोग नीचे कमेंट कीजिए, हम आप लोगों को सोल्यूशन देंगे। तो किसी व्यक्ति के धड़कन की लगभग कितनी होती है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, 72 बार प्रति मिनट। क्या होता है? 72 बार प्रति मिनट। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाने का सोडा है। देखिए दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों को हर एक एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो बताइए खाने का सोडा है, तो खाने का सोडा कौन सा है, तो इसका सूत्र क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी NaHCO3। क्या हो जाएगा? NaHCO3, NaHCO3, option number B सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, दांत के डॉक्टर का दर्पण होता है। दांत के डॉक्टर का दर्पण होता है, तो बताइए फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दांत के दर्पण का, सॉरी दांत के डॉक्टर का दर्पण होता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अवतल। देखिए दोस्तों, वीडियो कुछ लंबा हो जाएगा, थोड़ा सा लंबा, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच कीजिए। इससे ये होगा कि हमें वीडियो बनाने में अच्छा लगेगा और आप लोगों को तैयारी अच्छी हो जाएगी, ताकि हमें ये ना मिले, क्योंकि हम एक यूट्यूब चैनल पे देखे तो लिखा हुआ था कि भाई आपने 2018 वाले एग्जाम में हमको ओ हाँ खजूर के पेड़ पे चढ़वा दिया था, इस बार भी मत चढ़वाना। तो मुझे दोस्तों ये कमेंट नहीं चाहिए, मुझे ये कमेंट चाहिए कि भाई मुझे सर नहीं, भाई आप अच्छा पढ़ाएँ और मुझे क्वेश्चन बहुत मिला, इसके लिए धन्यवाद। तो मुझे बस अपने चैनल का वेस्ट विशेष चाहिए आप लोगों से, आप लोगों का प्यार चाहिए दोस्तों। तो देखिए, कोयले का मुख्य रूप में शामिल है, कोयले में मुख्य रूप से शामिल है, तो इसका बताइए फ्रेंड्स इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, कार्बन। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया था? पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्वामी दयानंद द्वारा। किसके द्वारा? तो स्वामी दयानंद के द्वारा। फिर चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सबसे सशक्त स्कंदक है? निम्न में से कौन सा सबसे सशक्त स्कंदक है? तो बताइए प्लीज इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, एल्युमिनियम क्लोराइड। तो देखिए दोस्तों, सशक्त स्कंदक एल्युमिनियम क्लोराइड है, मैग्नीशियम सल्फेट, बेरियम क्लोराइड एवं जिंक क्लोराइड से। ठोस में गैस का विलयन, कपूर में वायु का विलयन है, द्रव का द्रव में विलयन, जल में अल्कोहल का विलयन है, द्रव का गैस का विलयन में CO2 का विलयन है। मुंह में pH का मान 5.5 से कम होने पर दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है। तो यहाँ एक क्वेश्चन बनता है कि दांतों का क्षय कब प्रारंभ होता है? तो मुंह में pH का मान 5.5 कम होने से दांतों का क्षय प्रारंभ हो जाता है। और शराब का pH मान कितना होता है? तो शराब का pH मान होता है 2.8। तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, एल्युमिनियम क्लोराइड।
अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति को कितने गन सैल्यूट प्रस्तुत करते हैं? यदि आप लोग डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो ये जानना भी जरूरी है कि गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति को कितने गन सैल्यूट प्रस्तुत करते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 21 गन सैल्यूट। कितने गन सैल्यूट करते हैं? तो 21 गन। दोस्तों यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि कोई भी नोटिस हम अपलोड करें आप लोगों तक पहुंचे। आप लोग प्लीज़ टेस्ट में ज़रूर भाग लीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब भारत एक गणतंत्र बन गया तब परमवीर चक्र किस किस स्थान पर आया? जब भारत एक गणतंत्र बन गया तब परमवीर चक्र किस किस स्थान पर आया? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Victoria Cross. किस किस स्थान पर आया? तो विक्टोरिया क्रॉस पे। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा फ्रेंड्स। फिर से नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे हल्की धातु है। सबसे हल्की धातु है, तो सबसे हल्की धातु कौन सा है बताइए? तो सबसे हल्की धातु है, तो सबसे हल्की धातु कौन है? तो लिथियम। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, अभी आप लोग टेस्ट यदि दे रहे हैं तो आप अपना क्वेश्चन आंसर लिखते जाइए और देखिए लास्ट में कितना आंसर आप लोगों का आया। इस प्रकार से आप लोगों को तैयारी करने में बहुत मज़ा आएगा। यदि आप लोगों का कम क्वेश्चन बन रहा होगा तो आप लोग तैयारी कीजिएगा भाई। जब तक टेस्ट नहीं दीजिएगा, जब तक अपने आप को परीक्षण नहीं कीजिएगा, तब तक आप लोग आगे नहीं बढ़ सकते हैं फ्रेंड्स। फिर देखिए ऑप्शन नंबर इसका डी सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीत जमा होता है, पीत कहाँ जमा होता है? तो मैं आप लोगों को आज बताऊंगा पीत के बारे में थोड़ा 5-6 पॉइंट। तो आप लोग पीत कहाँ जमा होता है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, पित्ताशय में। देखिए फ्रेंड्स, पीत जमा होता है पित्ताशय में। पित्ताशय नाशपाती के आकार का एक थैली होता है जिसमें यकृत से निकलने वाला पित्त जमा रहता है। पित्ताशय में पित्त पक्वाशय में पित्त नालिका के माध्यम से आता है। पित्त में जल की मात्रा 85% एवं पित्त वर्णक की मात्रा 12% होती है। पित्त पीले रंग का क्षारीय द्रव है जिसका पीएच मान 7.7 है। तो पित्त का पीएच मान कितना है? 7.7। इस प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों को पूछ लिए जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री का जन्मदिन 25 दिसंबर को है मनाया जाता है? किस पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री का जन्मदिन 25 दिसंबर को है? देखिए दोस्तों, इसी प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों को जीडी में या किसी भी एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। फिर आप अपना जो जिस हॉल में जाइएगा उसमें या तो दूसरों को चेहरा की तरफ देखिएगा या कंप्यूटर पे टांग ऐसे ऐसे खटखट मारिएगा जो क्या होगा क्या होगा। इससे पहले आप लोग तैयारी कर लीजिए।
किस पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री का जन्म 25 दिसंबर को है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, अटल बिहारी वाजपेयी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, अटल बिहारी वाजपेयी। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, शब्द सत्यमेव जयते भारत के प्रति किस बेस प्लेट के नीचे खुदा है और कहाँ से लिया गया है? शब्द सत्यमेव जयते भारत के प्रति के बेस प्लेट के नीचे खुदा है और कहाँ से लिया गया है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा? तो सी, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, मुंडक उपनिषद से। तो देखिए सत्यमेव जयते मुंडक के उपनिषद से लिया गया है, जबकि यम निचकोता संवाद के वर्णन कठोपनिषद से है। अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन पे। लास्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारतीय शहर विश्व कप फुटबॉल के लिए गेंद निर्मित करता है? कौन सा भारतीय शहर विश्व फुटबॉल के लिए गेंद निर्मित करता है? तो बताइए फ्रेंड्स, इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, जलंधर। क्या हो जाएगा? जलंधर। देखिए दोस्तों, आप लोगों को कितना नंबर आया है, प्लीज़ आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए और नेक्स्ट एपिसोड हम नेक्स्ट वीडियो में लेके हाजिर होंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।